नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। HP LT TET, LT commission और pgt hindi commission की तैयारियां कर रहे जो भी विद्यार्थी हैं उनके लिए ये प्रश्नोत्तरी की सीरीज़ हमारी चली है और आज हम इसका सातवां भाग लेकर के आपके बीच में आए हैं। एंड I hope कि आप सब लोग हमारी इस प्रश्नोत्तरी जो सीरीज़ है इसको एंजॉय कर रहे होंगे और बहुत सारे लोगों ने अपने जो सुझाव, अपने जो रिव्यू हैं और जो अपने विचार हमारे साथ साझा भी किए हैं कि उनको लगातार जो है इस तरीके की प्रश्नोत्तरी मिलती रहनी चाहिए। हालांकि आप लोगों का ये उत्साहवर्धन ही है और आप लोगों की वजह से ही हम ये प्रश्नोत्तरी लगातार कर भी रहे हैं। एंड जैसे इससे पहले आपने बोला था कि आपके लिए जो साहित्य शास्त्र से रिलेटेड प्रश्नोत्तरी होनी चाहिए थी, लेकिन साथ ही साथ उसमें कुछ गद्य विधाओं को लेकर के कम लोगों के हालांकि उसमें ये कमेंट आए थे, लेकिन फिर भी हमने आज की जो प्रश्नोत्तरी रखी है, देखिए ये गद्य विधा पर ही रखी है। अक्सर हम देखते हैं कि हमारी गद्य विधा की जो गौण विधाएं हैं, चाहे वो आपका रेखा चित्र है, संस्मरण है, आत्मकथा है, जीवनी है, इनसे बहुत सारे प्रश्न जो है वो एग्जाम में पूछे जाते हैं, लेकिन बहुत सारे विद्यार्थी इन विधाओं तक पहुंच ही नहीं पाते हैं। तो आज की जो हमारी प्रश्नोत्तरी रहेगी गौण विधाओं पर ही रहेगी, हमारी आत्मकथा, जीवनी, रेखाचित्र, यात्रा वृत्तांत वगैरह वगैरह के ऊपर। तो I hope कि आप इस प्रश्नोत्तरी को ज़रूर इंजॉय करेंगे और यहाँ से आपके कुछ नए प्रश्न जो है आपके लिए ज़रूर मिलेंगे। तो चलिए आज का हमारा जो पहला प्रश्न है, देखिए, हिंदी में रिपोर्ताज की शुरुआत किस रचना से हुई मानी जाती है? तो यहाँ पर आपके पास विकल्प हैं बहुत सारे। इसका जो राइट आंसर है यह है लक्ष्मीपुरा। लक्ष्मीपुरा रिपोर्ताज के लेखक शिवदान सिंह चौहान जी थे और ये हिंदी जो रिपोर्ताज रहा देखिए रूपाब नामक पत्रिका में 1938 में प्रकाशित हुआ था। इसे हम हिंदी का पहला रिपोर्ताज मानते हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जो आपकी ये रूपाब नामक पत्रिका है इसका संपादन किसने किया था, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। तूफानों के बीच 1941 की थी, पहाड़ों के में प्रेममयी संगीत, इसका रचना वर्ष नहीं मालूम, अगर आपको पता है तो उसको आप बता सकते हैं। प्लॉट का मोर्चा 1952 और लक्ष्मीपुरा 1938, इस आधार पर जो है लक्ष्मीपुरा सबसे पहली रचना मानी जाएगी और इसके रचनाकार कौन थे ये भी आप पता कीजिएगा। साथ साथ मेरा साया किस विधा की रचना है? तो यह है डायरी विधा की रचना। 2004 में लिखित यह नरेंद्र मोहन की डायरी विधा की रचना मानी जाती है। तो I hope कि आप लोगों को जो डायरी विधा वाले प्रश्न हैं उनके बारे में भी नॉलेज ज़रूर रखनी है। डायरी ज़्यादा नहीं है देखना, ज़्यादा से ज़्यादा 10 या 15 ही महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो डायरी विधा से बनते हैं। तो आप एक डेढ़ घंटे में बहुत अच्छे तरीके से इनको याद भी कर सकते हैं। खैर लिखने में तो 10 मिनट भी नहीं लगेंगे इन्हें, ठीक है। तो ज़्यादा लंबा नहीं है आपका डायरी विधा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला जो प्रश्न है आपके लिए ये है, एक साहित्यिक की डायरी किसकी रचना है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और आपने देखा होगा हर एक एग्जाम में इसको पूछा जाता है।
जो आपकी साहित्यिक की डायरी, तो ये मुक्तिबोध की रचना है। हरिवंश राय बच्चन ने लिखा था प्रवासी की डायरी शीर्षक से, जबकि शांता कुमार एक मुख्यमंत्री की डायरी इन्होंने लिखी थी देखना। और हिमाचल से रिलेटेड जितने भी रचनाकार हैं उनके बारे में आप जरूर पढ़ के जाइएगा, क्योंकि यहाँ से एक आधा प्रश्न जो है जरूर पूछा जाता है, खासकर LT commission, LT TET, PGT वाले एग्जाम में। जो कमलेश्वर थे इन्होंने अपनी डायरी का नाम रखा था देश देशांतर, जो 1972 में इन्होंने लिखी थी। बहुत ही महत्वपूर्ण है ये वाली रचना भी। हमारा आज का अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर, व्हाट पीपल के रचनाकार कौन हैं या व्हाट पीपल किसकी रचना है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा जाएगा वो होगा रामधारी सिंह दिनकर। तो व्हाट पीपल जो है ये रामधारी सिंह दिनकर की रचना है। इसके साथ ही साथ निर्मल वर्मा ने मेरे साक्षात्कार शीर्षक से रखा था अपने साक्षात्कार, एंड देवेंद्र सत्यार्थी जो रहे इन्होंने कला के साक्षात्कार लिखा था, जबकि अज्ञेय ने अपरोक्ष शीर्षक से अपने रचनाकारों को, अपने साक्षात्कारों को रखा है। हमारा अगला प्रश्न देख लेते हैं। आज का जो अगला प्रश्न है, मित्र संवाद से पत्र साहित्य को किसने प्रकाशित किया? देखिए पत्रात्मक जो विधा है वहां से भी प्रश्न आ सकते हैं आपके लिए जो इंपॉर्टेंट है। तो मित्र संवाद से जो अपने पत्रों का संपादन किया था ये किया था रामविलास शर्मा ने, लेकिन इसके साथ ही साथ इन्होंने आपस की बातें शीर्षक से भी अपने संवाद रखे जो एक्स्ट्रा थे। पुष्पा भारती इन्होंने अक्षर अक्षर यज्ञ एंड नेमीचंद्र ने पाया तुम्हारा पत्र। अमृत राय ने लिखा था चिट्ठी पत्री नामक से अपने पत्रों को। ठीक है, तो इस तरीके से आप इसको भी याद रख लीजिए। अगला प्रश्न है, लखनऊ मेरा लखनऊ शीर्षक से किसने संस्मरण लिखा? तो लखनऊ से संबंधित कई बार प्रश्न पूछा जाता है देखना। ये है मनोहर श्याम जोशी और ये एक उपन्यासकार के रूप में भी बहुत फेमस रहे। कृष्णा सोबती ने लिखा था हम हशमत और सोबती एक सोहमत। और यहाँ पर आपके लिए प्रश्न है, हम हशमत के कितने भाग हैं? रेणु ने लिखा था वन तुलसी की गंध और समय की शिला पर। मनोहर श्याम जोशी ये तो खैर आप जानते ही हैं। अमृतलाल नागर है जिनके साथ जिया, इंपॉर्टेंट है ये वाला भी, इसको भी आप याद रख लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण संस्मरणात्मक रचनाएं हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना विश्वनाथ त्रिपाठी की नहीं है? तो ये भी इनकी संस्मरणात्मक ही रचना है देखना। तो यहाँ पर था कथा शेष, जो कथा शेष रचना है देखिए ये विश्वनाथ त्रिपाठी की नहीं थी, बल्कि इसके जो रचनाकार रहे हैं ये थे ज्ञानचंद्र जैन। और संस्मरणात्मक विधा ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था, इंपॉर्टेंट प्रश्न है देखिए कथा शेष। तो आप अपना जो अगर सुझाव है, अगर किसी को लगता है कि आप कुछ प्रश्न मुझसे गलत हो रहे हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अंग्रेजी के स्केच का हिंदी रूपांतरण या हिंदी पर्याय क्या है, तो ये आप बताना है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा इसका देखिए रेखा चित्र। तो रेखा चित्र को क्या नाम दिया जाता है, आपका स्केच नाम दिया जाता है। रेखा चित्र के बारे में यहाँ पर लिखा गया है देखिए कि यह किसी वस्तु, व्यक्ति, घटना या भाव का कम से कम शब्दों में मर्मस्पर्शी, भावपूर्ण एवं सजीव अंकन है। अगर आपको कोई इस तरीके से इसकी परिभाषा पूछता है तो यहाँ से आप इसको अच्छे तरीके से याद रख सकते हैं कि रेखा चित्र में क्या-क्या चीज़ें आती हैं, क्योंकि कई बार हमसे एग्जाम में ऐसा प्रश्न एग्जाम में तो नहीं पूछते, कुछ लोग समान सामान्य जिंदगी में आपसे ऐसा प्रश्न पूछ लेते हैं। कौन सी रचना महादेवी वर्मा की रेखा चित्र नहीं है? तो यहाँ पर जो बोलती प्रतिमा थी देखिए, ये रचना इनकी नहीं थी, यह इनका रेखा चित्र रहा श्री राम शर्मा का और इसका रचना वर्ष रहा उन्नीस सौ सैंतीस। बोलती प्रतिमा श्री राम शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेतना के बिंब किसकी रचना है? तो यहाँ पर रचना में एक मात्रा एक्स्ट्रा लग गई है, इसको आप ठीक कर लीजिएगा। डॉक्टर नगेंद्र इसका सही आंसर हो जाएगा, चेतना के बिंब। ये प्रश्न भी बहुत बार रिपीट हुआ है। देवेंद्र सत्यार्थी रेखाएं बोल उठी और माखनलाल चतुर्वेदी, यहाँ पर पृथ्वीराज लग गया है, जल्दी से इसको आप ठीक कर लीजिएगा। माखनलाल चतुर्वेदी समय के पांव एंड डॉक्टर नगेंद्र चेतना के बिंब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी जीवनी प्रेमचंद पर आधारित नहीं है या प्रेमचंद जी के जीवन पर आधारित? तो इसका जो सही आंसर होगा देखिए ये होगा कलम का सेवक। जबकि यहाँ पर जो कलम का सिपाही अमृत राय ने लिखी थी और कलम का मजदूर जो है मदन गोपाल ने, जबकि शिवरानी देवी ने लिखा था प्रेमचंद घर में। तो ये थी प्रेमचंद के जीवन से संबंधित या जीवनियां इनके जीवन पर आधारित लिखी गई थी, जो अलग अलग लोगों ने लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मकबूल किसकी रचना है? तो मकबूल ये जो जीवनी शीर्षक की ही रचना है देखिए, इसको अखिलेश ने लिखा था, बहुत ही महत्वपूर्ण जीवनी है, देखना इसको पूछा जाता है एग्जाम में। रामकमल राय ने लिखा था शिखर से सागर तक एंड विष्णु चंद्र शर्मा अग्नि सेतु, जबकि जैनेन्द्र ने लिखा था आकाश अकाल पुरुष गांधी। तो इसको भी आप याद रखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है। जीवनी, रेखाचित्र, संस्मरण जो भी है, हर एक विधा को आपको देखना है। आज के प्रश्न कुछ आ, सीधे प्रश्न है, डायरेक्ट क्वेश्चन है, मतलब सीधा सा आपको जवाब ही देना है। यात्रा वृत्तांत की शुरुआत जो है वो किस से मानी जाती है? तो यह हम सब लोग जानते हैं, भारतेंदु हरिश्चंद्र ने आत्मकथा की शुरुआत की थी। और आपके लिए यहाँ पर प्रश्न ये है कि इनकी आत्मकथा का नाम क्या था जो इन्होंने सबसे पहले लिखी थी। बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही आसान सा प्रश्न है, कमेंट सेक्शन में जाकर आप जरूर बताइएगा। कौन सी रचना राहुल सांकृत्यायन की नहीं है? तो यहाँ पर जो राहुल सांकृत्यायन की रचना इन रचनाओं में से नहीं थी वो थी मेरी यात्राएं। तो मेरी यात्राएं शीर्षक से जो लिखा था देखिए वो लिखा था रामधारी सिंह दिनकर ने 1970 में अपना यात्रा वृत्तांत, जबकि इन्होंने एक और यात्रा वृत्तांत भी लिखा था देश विदेश शीर्षक से 1957 में। इसको भी आपको ध्यान में रख लेना है। हमारा आज का अगला प्रश्न है, चीड़ों पर चांदनी किसकी रचना है? तो चीड़ों पर चांदनी जो रचना है देखिए ये है निर्मल वर्मा की, इसको आप याद रख लीजिए। जबकि रामवृक्ष बेनीपुरी ने पैरों में पंख बांधकर उड़ते चलो उड़ते चलो शीर्षक से अपने जो यात्रा वृत्तांत लिखे थे। मोहन राकेश ने लिखा है देखिए आखिरी चट्टान तक, एंड हिमांशु जोशी ने लिखा था यातना शिविर में। इसके साथ ही साथ और भी आपके लिए इंपॉर्टेंट यात्रा लेखक रहे हैं। तो अज्ञेय के यात्रा वृत्तांत कौन है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अज्ञेय बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है देखना। एंड साथ ही साथ अगला प्रश्न देख लेते हैं, हिंदी की पहली महिला आत्मकथा लेखिका कौन है? तो यहाँ पर लिखा है कि आत्मकथा किसने लिखी, तो ये थी जानकी देवी बजाज। जबकि जो राजेंद्र बाला घोष हैं इन्हें हिंदी और उपन्यास की प्रथम महिला लेखिका माना जाता है। यहाँ पर आंसर होगा आपका जानकी देवी बजाज, जिन्होंने आत्मकथा लिखी थी। और किस शीर्षक से इन्होंने अपनी आत्मकथा को लिखा ये आप कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताइएगा और इस प्रश्न को भी आपने ध्यान रखना है। कौन सी दलित आत्मकथा यहाँ पर नहीं है? तो मुक्ति पर्व जो है देखिए ये मोहनदास नैमिष राय का उपन्यास है, न कि इनकी आत्मकथा। हालांकि ये भी दलित विमर्श का ही उपन्यास है, इसको भी आपने याद रख लेना है, मोहनदास नैमिष राय। अछूत जो है दया पर पवार की मराठी रचना है, ये हालांकि आत्मकथा ही है लेकिन इसका जो नाम था बलूत। जबकि उचक्का ये लक्ष्मण गायकवाड़ की रचना रही, ये भी आपकी मराठी में ही रचित रही उचित्या शीर्षक से और इसका हिंदी रूपांतरण हुआ उचक्का नाम से। तिरस्कृत जो रचना रही है देखिए ये सूरजपाल चौहान की दलित आत्मकथा है, इसको भी आपने याद रख लेना है। तो दलित आत्मकथा एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, इसको याद रखना जरूरी है। हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा का नाम नहीं है, हम सब लोग जानते हैं हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा चार भागों में रही, लेकिन यहाँ पर कोई भी नहीं था इनकी आत्मकथा का नाम। तो यौवन के द्वार पर देवराज उपाध्याय की रचना है, जहां मैं खड़ा हूं रामदर्श मिश्र और राजेंद्र यादव मुड़ मुड़ कर देखता हूं। यहाँ पर है देखिए हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथाएं, क्या भूलूं क्या याद करूं पहला भाग था, दूसरा है नीड़ का निर्माण फिर, और तीसरा आया बसेरे से दूर, जबकि चौथा और आखिरी भाग था इसका दस द्वार से सोपान तक। तो इनको भी कई बार क्रमानुसार लगाने के लिए पूछा जाता है, तो आप इसको भी याद रख सकते हैं। आप चाहें तो इन प्रश्नों को स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं। यशपाल ने अपनी आत्मकथा सिंहावलोकन कितने भागों में लिखी है? यहाँ से एक प्रश्न आपका पहले ही क्लियर हो गया होगा कि यशपाल ने जो अपनी आत्मकथा लिखी थी किस शीर्षक से लिखी, सिंहावलोकन नाम से। पहला भाग इक्यावन में, दूसरा भाग उन्नीस सौ बावन में और तीसरा उन्नीस सौ पचपन में इन्होंने लिखा था। इस चीज़ को आपने यहाँ ध्यान में रख लेना है। नेक्स्ट और आखिरी प्रश्न है आज का, अन्या से अनन्या किसकी रचना है? बहुत ही महत्वपूर्ण है ये वाली आत्मकथा, तो प्रभा खेतान ने लिखा था अन्या से अनन्या। प्रभा खेतान एक उपन्यास लेखिका भी हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण ये लेखिका रही हैं, इसको याद रखना है। मैत्रेयी पुष्पा ने कस्तूरी कुंडल बसे और गुड़िया भीतर गुड़िया दो भागों में लिखा था इन्होंने। रमणिका गुप्ता ने हाथ से शीर्षक से लिखी थी और मन्नू भंडारी लिखते हैं एक कहानी यह भी। तो ये थे आज के 20 प्रश्न। I hope कि आपने इन प्रश्नों से और भी प्रश्न ज़रूर सीखे होंगे। तो अगर आपको हमारा ये वाला प्रयास अच्छा लगा, एंजॉय किया है आपने आज की इस प्रश्नोत्तरी को, तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, thank you very much. जल्द मुलाकात होगी नई वीडियो के साथ।